BPSC TRE 3.0 का एग्जाम मार्च में होने की बातें चल रही है और उसके बाद देखें तो कह रहे हैं कि टीआरई 4 भी अगस्त में हो जाएगा। लेकिन इसके बाद देखें तो कहीं ना कहीं छात्र जो है मांग कर रहे हैं BPSC TRE point two point zero के सप्लीमेंट्री रिजल्ट की। इसके बावजूद कि 3.0 और 4.0 का एग्जाम आगे आना है और छात्र लगातार सप्लीमेंट्री रिजल्ट की भी बात कर रहे हैं। और इसके बाद देखेंगे तो stet और ctet अपेयरिंग छात्रों का भी मसला है, बहुत सारी चीज़ें हैं और क्या कुछ होना है इस पर आगे। रमांशु सर हमारे साथ है इस पूरे मुद्दे पर बात करने के लिए। चलिए सर से बातें करते हैं, तमाम चीज़ों को जानते हैं। सर स्वागत है Onduty में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
सर जिस प्रकार से अभी छात्र सप्लीमेंट्री रिजल्ट की मांग कर रहे थे, हालांकि एक नोटिस भी आया था जिसमें कहा गया था कि आप लोग दबाव नहीं बनाए, कार्रवाई की जाएगी। और इसके बाद देखें तो सर मार्च में बात कही जा रही है कि 3.0 और फिर अगस्त में आज सर बातें सामने आ रही है सी एस के के पाठक सर के द्वारा कि अगस्त में 4.0 भी आ सकता है। सर क्या लग रहा है सर, क्यों इतनी जल्दी है? और वैकेंसी आ रही है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन कहीं ना कहीं सर टाइम क्यों इतना कम ले रहा है और क्या वजह है कि सर?
देखिए, जैसे क्या है कि जो पहला BPSC TRE 1 आया अगस्त में, फिर दूसरा जो है दिसंबर में हो गया, तीसरा अभी लड़के होश नहीं संभाले थे, अभी ज्वाइनिंग नहीं हो रही थी, तब तक जो है मार्च की बात हो गई।
जी। हम्म।
अभी मार्च में भी जहाँ होगा चुनाव आएगा तब तक जो है अगस्त की बात हो जाएगी। तो बच्चों को नौकरी देना बहुत अच्छी चीज़ है, वैकेंसी निकालना बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन उसमें थोड़ा सा गैप होना चाहिए ताकि बच्चों को तैयारी करने का मौका मिले।
हम्म। जी।
क्योंकि अगस्त में भी उन्हीं बच्चों ने भरा, जो बाकी रह गए वो जो है दिसंबर वाला भी वही दिए और जो मार्च वाला भी वही देंगे, क्योंकि इधर बीच कोई जो इस स्टेट का कोई एग्जाम हुआ नहीं तो सारे लड़के अपीयरिंग वाले हो नहीं सकते।
हम्म।
अब जब मुद्दा आएगा कि क्या अपीयरिंग ctet और stet वालों को मौका दिया जाए, तो एक मुद्दा ये बनेगा ही बनेगा।
जी।
प्लस सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि BPSC TRE 1 में आ, खुद जो है bpsc ने और शिक्षा विभाग ने जो है सप्लीमेंट्री रिजल्ट निकाला था।
हम्म।
उसी आधार पे उसी चीज़ को लेते हुए BPSC TR BPSC TRE 2 का भी जो है सप्लीमेंट्री रिजल्ट निकलना चाहिए।
हम्म।
और उसमें लगभग 14,000 बच्चों के भविष्य का सवाल है, क्योंकि फिर यही बच्चे बैठेंगे आपके अगले में।
जी। अगले में।
अब ये जो बार बार बात हो रही है, तो कम से कम जब आप टीआरई 2 निकाल रहे हैं, टीआरई 3 निकाल रहे हैं, टीआरई 4 निकाल रहे हैं, तो जो बच्चे सप्लीमेंट्री वाले हैं उनका भी रिजल्ट निकालिए, क्या नुकसान है आपको?
हम्म। जी।
आखिर तो आप उनको जॉब दे ही रहे हैं ना, तो क्यों उनके साथ इस तरह का अन्याय हो रहा है? और उनकी मांग भी जेन्युइन है। उनकी मांग सिर्फ इतनी है कि जो भी ऐसे बच्चे हैं जो ऑलरेडी एज के वजह से, या फिर जो लड़के, क्योंकि बना था कि अगर सेम एज का होगा तो जो ज़्यादा एज वाला का होगा उसको ले लिया जाएगा, कम एज वाले को हटा दिया जाएगा।
हम्म।
तो उन बच्चों का नंबर बराबर होने पर भी उनको बाहर किया जा रहा किया जा रहा है, तो ये तो खैर उनके साथ अन्याय है।
हम्म।
साथ ही साथ कोई भी ऐसी सीट जिसपे तीन तीन चार चार हजार लोगों का सिलेक्शन हो चुका है, आपको बता दें कि बहुत सारे ऐसे लोग थे जो BPSC BPSC TRE 1 में भी सिलेक्ट हुए, 2 में भी सिलेक्ट हो गए।
जी।
और बहुत सारे ऐसे लोग थे जैसे BPSC 2 में सिलेक्ट हो गए तो BPSC TRE 1 छोड़े होंगे, क्यों? क्योंकि उसमें बड़े जो है नाइन टेंथ के लिए और बाकी सबके लिए क्वालिफाई कर गए। तो बहुत सारी BPSC टीआर टीआरई 1 की जो है सीटें खाली हो गई होंगी, और फिर यही 3 में भी होगा, यही 4 में भी होगा कि बहुत सारी सीटें खाली हो जाएंगी।
हम्म।
तो जो सीटें खाली हो रही हैं उसका तो कोई अंदाजा लग नहीं रहा।
और बहुत सारे लोग अभी छोड़ रहे हैं, उसका कोई सूचना है नहीं। इसी दौरान क्या हुआ कि bpsc और शिक्षा विभाग में कुछ विवाद भी उठा लेटर को लेके कि bpsc से पहले कहा गया कि हम जो है सप्लीमेंट्री रिजल्ट निकालेंगे, आप उसके हिसाब से तैयारी कीजिए और बच्चों के जो डिमांड है उसको मांगिए।
जी।
तो तेरह चौदह जनवरी तक का डेट दिया गया था कि आप उसमें सूचना दीजिए अपनी। फिर उसके बाद bpsc ने कहा कि सब हम तैयार करें, थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि बच्चों की ज्वाइनिंग की बात है। तो शिक्षा विभाग ने यह कहा कि चलो भाई आ, अब हम जो है निकालेंगे ही नहीं सप्लीमेंट्री। तो एक तरफ एक तरफ सप्लीमेंट्री निकाल रहे हैं, दूसरी तरफ आप जो है bpsc को मना कर दे रहे हैं। bpsc से आप ये कह रहे हैं कि अगर निकाला जाएगा तो जो है केस मुकदमे हो सकते हैं, और bpsc आपसे कह रहा है, आज एक पेपर पत्र वायरल हो रहा था कि अगर नहीं निकाले तो जो है केस मुकदमा हो जाएगा।
हम्म।
अब शिक्षा विभाग भी कंफ्यूज है, bpsc विभाग भी कंफ्यूज है कि क्या करें क्या ना करें।
जी।
लेकिन इस कंफ्यूजन में बीच में जो है सबसे बड़ा जो सवाल है बच्चों के भविष्य का है, वो उनका कंफ्यूजन नहीं में आना चाहिए, उनका क्लियर होना चाहिए। इसी दौरान आपने देखा कि सत्ता परिवर्तन भी हुआ, जो लोग कल विपक्ष में थे, bpsc टीआरई वालों के साथ थे, आज वो पक्ष में हो गए तो अब शांत हो गए।
जी। हम्म।
जो कल सरकार में थे वो bpsc के पक्ष में थे, आ, मतलब विपक्ष में थे, आज वो पक्ष में हो गए। लेकिन बोल कोई नहीं रहा। अगर हम कह रहे हैं कि अगर ये राजनीतिक मुद्दा ही इसको लोग बनाना होता तो पक्ष विपक्ष के लोग बैठ जाते और आपस में डिस्कस कर लेते कि यार बच्चों के भविष्य का बात है।
जी।
और बच्चे भी जो है कोई दबाव नहीं बना रहे हैं। हमने देखा कि जो बाकी सारी वीडियोज आई हैं कि बच्चे जाके सारे के सारे, देखिए वो बच्चे भी राजनीति नहीं कर रहे हैं, बच्चे बीजेपी कार्यालय में भी गए, बच्चे जेडीयू कार्यालय में भी गए और बच्चे आरजेडी कार्यालय में भी गए और सबसे जाके उन्होंने अपनी मांगे रखी कि साहब इस चीज को देखा जाए जो हमारे साथ अन्याय हो रहा है। वो अगर वो bpsc में जाते तब तो दबाव बनाते ना, अगर वो शिक्षा विभाग में जाते तब तो दबाव बनाते। उन्होंने उनके पास गए ही नहीं, वो bpsc कोई बच्चा नहीं गया है। अगर bpsc बच्चे जाके कुछ करें तो कहा जाएगा कि दबाव बना रहे हैं, या के के पाठक के साहब या शिक्षा विभाग के सामने जाके कुछ कहें तब कहा जाए दबाव बनाए जा रहे हैं। अगर वो किसी राजनीतिक दल के पास जा रहे हैं जिनकी सत्ता है, सरकार है, जो पक्ष और विपक्ष में है, उनके पास जा रहे हैं तो इसको जो है मांग कहा जाता है, इसको दबाव नहीं कहा जाता है।
जी।
तो इस तरह का शिक्षा विभाग की तरफ से नोटिस जारी किया जाना कि जो अगर दबाव बनाएंगे तो आपको अगले परीक्षा से वंचित किया जाएगा, ये एक तरह से मुझे लगता है कि अन्याय है और बच्चों के जायज मांगों को दबाने का एक तरीका भी है। तो इस तरह की चीजें नहीं होनी चाहिए।
तो सर 3.0 मार्च में और 4.0 पर भी सर बात चल रही है।
यही यही बात हो रही है ना कि इसके पीछे कारण और भी हो सकता है कि बच्चों को थोड़ा सा बरगलाने के लिए कि सप्लीमेंट्री की मांग ना करें, प्लस इसलिए डराने धमकाने की बात की गई कि सप्लीमेंट्री की मांग ना करें ताकि आप मार्च में जाइए, ताकि आप अगस्त में जाइए। तो अब जब वो भी सिलेक्शन होगा तो सरकार दिखा पाएगी ना कि हमने इतने लोगों को रोजगार दिया। जब बस बस ये आंकड़ों का ही खेल हो रहा है।
आंकड़ों का खेल खेला जाए।
दरअसल क्या है ना कि भारत में, बिहार में चाहे पक्ष हो चाहे विपक्ष, सब तो बिहार के लोग ही हैं ना।
तो आज उनको मौका मिलता है तो वो साथ में जाते हैं, कल उनको मौका मिलता है तो वो साथ में हो जाते हैं। कल जो छात्रों के साथ थे वो आज विरोधी हैं और कल जो छात्रों के विरोधी थे आज वो समर्थक बन गए हैं, क्योंकि उनका भी अपना स्टैंड क्लियर नहीं है और इसमें कुल मिला के नुकसान छात्रों का हो रहा है।
हम्म। जी।
तो इस तरह की गतिविधि नहीं होनी चाहिए ताकि छात्रों का भविष्य अंधकार में ना जाए। और जो बच्चे आस लगा रखे हैं, जो विश्वास कर रखे हैं, चाहे bpsc पे विश्वास कर रखे हैं, चाहे शिक्षा विभाग पे विश्वास कर रखे हैं, चाहे राजनीतिक दलों पे विश्वास बना रखे हैं, उसको टूटना नहीं चाहिए और एक सप्लीमेंट्री रिजल्ट पहले निकाल देना चाहिए। उसको बाद आप टी आर थ्री कराइए, फोर कराइए, फाइव कराइए, कराते रहिए और हर एक महीने पे घोषित करिए कि हम BPSC टीआरई कराएंगे, हम लोग कोई समस्या नहीं।
हम्म। अ, सर इसके बाद देखें तो सर एसटीटी वालों को क्या पेयरिंग वालों को मौका मिल सकता है सर, क्या लग रहा है?
देखिए, वो भी तो मांग करेंगे ही मांग करेंगे, क्योंकि भारत में आज तक एक ही प्रकार के विभाग में एक ही प्रकार की नौकरी साल भर में चार कहीं नहीं निकला होगा, कभी नहीं निकला होगा और मुझे लगता है कि आने वाले भविष्य में भी नहीं निकलेगा, क्योंकि अगर ये सारी वैकेंसी हमें लगता है भर देंगे तो हम मुझे लग रहा है कि जितने टीचर भर्ती कर दिए गए उतने स्कूल भी नहीं होंगे बिहार में।
जी। हम्म।
<laughs> तो कुछ लोग जो है जाके घर पे ही नहीं पढ़ाना शुरू कर दें। तो ऐसे कंडीशन में एक साथ चार वैकेंसी निकालना और आने वाले समय में आप एक तरह का काम करने जा रहे हैं कि अब हो सकता है कि अगस्त 2024 के बाद वैकेंसी निकलना ही बंद हो जाए, क्योंकि लगभग बिल्कुल हो सकता है।
हम्म, ऐसा भी हो सकता है।
एक समय आप देखिए कि कोई दस साल, पाँच दस साल से कोई भर्ती नहीं हो रही और अचानक आपने चार लाख पाँच लाख भर्ती निकाल दिया, तो अब आप अगले बार कहाँ से देंगे? उनको भी तो दिया जाना है।
जी।
और एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि आपका पूरा फोकस BPSC टीआरई पे ही क्यों है?
हम्म।
जो बच्चे पुलिस का फॉर्म भरे थे उस पर भी तो होना चाहिए, जो बच्चे बिहार एसएससी का फॉर्म भरे उस पर भी होना चाहिए, जो बच्चे सिविल कोर्ट का फॉर्म भरे वो भी होना चाहिए।
जी बिल्कुल।
वो ऐसे फॉर्म जो एक एक साल से भरे जा चुके हैं, जिनका पेपर आउट हो चुका है, जिनके जो है बहुत सारे लाखों फॉर्म भरे जा रहे हैं, उन बच्चों को चिंता ही नहीं। क्या वो वोटर्स नहीं है क्या? उनकी भी तो चिंता होनी चाहिए कि सिर्फ टीचर ही आपको वोट देंगे और टीचर ही जिताएंगे, बाकी लोग नहीं जिताएंगे। तो कृपया इसके साथ साथ उस पर मौका दिया जाना चाहिए। और मुझे लगता है कि एक साथ सारी वैकेंसी न भर के हर साल घोषणा कर दी कि हर साल हम पचास हजार टीचर की वैकेंसी निकालेंगे और लगातार पांच साल निकालेंगे, दस साल निकालेंगे।
हम्म।
लड़के भी खुश, आप भी खुश।
सीएम साहब तो सर अब कहें तो एनडीए गठबंधन के साथ चली गई है।
हम्म। हाँ।
अ, तो कहीं ना कहीं सर पहले ऐसा कहा जा रहा था कि वो पीएम के उम्मीदवार के रूप में खुद को देख रहे हैं, तो इसीलिए वो डोमिसाइल नहीं ला रहे हैं।
हम्म। हम्म।
क्या लग रहा है सर कि अब डोमिसाइल आ सकता है?
देखिए, नीतीश कुमार ये जानते थे कि हम प्रधानमंत्री की दौड़ में नहीं, लेकिन कई लोगों ने उनको चढ़ा दिया कि आप प्रधानमंत्री की दौड़ में।
हम्म।
जिस लोकसभा में साढ़े पांच सौ सीटें हों और उसमें आप सत्रह सीटों को ले जाकर या आप ये अपेक्षा करें कि आपको कोई प्रधानमंत्री बना देगा तो ये संभव नहीं है, बिल्कुल संभव नहीं। कम से कम सौ पचास सीटें होनी चाहिए ना।
हम्म।
तो वो तो जानते थे कि हम प्रधानमंत्री की दौड़ में नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं ये था कि अगर हम कुछ छात्रों के लिए करते हैं, अन्य राज्यों के जो है डोमिसाइल वाला हम लागू नहीं करते हैं, तो उससे अन्य छात्रों को भी लाभ होगा।
हम्म।
तो अगर हम उन राज्यों में चुनाव लड़ने जाएंगे तो हमें बेनिफिट होगा। ये उनकी सोच रही होगी, क्योंकि देखिए किसी राज अब वही कह रहे हैं ना कि हम तो पहले भी बोले थे, कई बार आप लोग के चैनल पे बोल चुके हैं कि कम से कम जो एक से पाँच तक के जो बच्चे होते हैं ना, वो नॉर्मली रीजनल लैंग्वेज में बात करते हैं।
जी। अब क्या सर, अब क्या मेन
तो उनके लिए सरकारी स्कूल में शिक्षा जो है, अगर वहाँ के लोकल टीचर उसी राज्य के टीचर जाएँ तो एक एक नियम कानून बनना चाहिए। और उसके ऊपर जो बच्चे जाएँ, पाँच से आठ आप ले लीजिए, आठ से दस, नौ से दस ले लीजिए, ग्यारह बारह लीजिए, बना दीजिए कि हम एक से लेके आठ तक जो है अपने राज्य के लोगों को लेंगे और न नौ दस ग्यारह बारह में पूरे भारत का क्या पूरे विश्व के लोग पढ़ाने आ जाए, हमें कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
तो उससे बच्चों को लाभ ये होता है कि जब वो क्षेत्रीय भाषा में क्षेत्रीय टीचरों से पढ़ते हैं तो उन चीज़ों को समझते हैं और टीचर भी समझता है। अब एक जो है, अगर कोई व्यक्ति राजस्थान से आके और सीतामढ़ी में मैथिली वाले बच्चों को पढ़ाने लगे तो आधी भाषा ही नहीं समझेगा वो, लेकिन चूंकि एग्जाम क्वालिफाई किया तो आगे पढ़ाएगा ही।
जी।
तो कृपया इस पर भी सरकार को, हर राज्य सरकार को सोचना चाहिए कि जो प्राइमरी की स्कूलिंग है वो लोकल टीचरों को दिया जाए और उसके ऊपर की स्कूलिंग है वो आप किसी को बुला के दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
बहुत धन्यवाद सर।
Okay, thank you.
देखिए अभी हमारे साथ रमांशु सर थे, सर ने क्या कुछ बताया BPSC TRE 3.0 और 4.0 के बारे में, सप्लीमेंट्री रिजल्ट पर सर का क्या सुझाव था और सर क्या कुछ कह रहे हैं आंकड़ों के आधार पर आपने सुना। बाकी आप क्या कुछ सोच रहे हैं इस पूरे वैकेंसी के संदर्भ में कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मिलेंगे आपसे बहुत जल्द Onduty पर ही। जय हिंद।